Aloo gobhi matar की बहुत ही डिलीशियस भुजिया जो कि दाल चावल या पराठे के साथ बहुत बढ़िया लगती है। बच्चों को आप टिफ़िन में दे सकते हैं। इंस्टेंट रेसिपी है, झटपट बनकर तैयार हो जाती है। मटर का सीजन चल रहा है तो इस सीजन इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए ना मैंने यहाँ पे लिया है दो आलू, एक बड़े छोटे साइज़ का। आप कैसे भी आलू ले सकते हैं, छोटे साइज़ के, बड़े साइज़ के, जो भी आपके पास हो। इसे छील के अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए। फिर अब बड़े आलू को आपको दो पीसेस में कट कर लेना है ऐसे। तो यहाँ पे हम ऐसे पतले पतले स्लाइस कट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा आपको मोटा स्लाइस नहीं रखना है, पतले स्लाइस कर रखेंगे तो जो भुज्जी है बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी बनेगी। तो इस तरीके से आपको आलू को कट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने आलू कट कर लिया है, तो इसे हम एक बार फिर से हम वॉश कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने लिया है गोभी। तो यहाँ पे आपको पूरा गोभी यूज नहीं करना है। यहाँ पे मैं इसमें से तोड़ लूँगी, चार से पाँच पंखुड़ी मैं यहाँ पे से तोड़ रही हूँ। यहाँ पे ये गोभी मैंने अलग कर दी है और इस गोभी से आपको ना छोटे छोटे स्लाइस यानी पतले पतले स्लाइस गोभी के कट कर लेना है, या चाहे तो आप इसमें से हर एक फूल को अलग कर सकते हैं। इस तरीके से छोटे पीस रखेंगे गोभी के तो बहुत जल्दी पक जाएंगे। तो अब आपको कढ़ाई को गर्म कर लेना है, इसमें आपको डाल देना है तेल। तो यहाँ पे सरसों का तेल मैंने डाला है, आप कोई भी तेल डाल सकते हैं। तेल को अच्छे से गर्म कर लीजिए और तेल की क्वान्टिटी ना थोड़ी ज़्यादा आपको रखनी है, तभी भुजिया अच्छी बनेगी। यहाँ पर डाला है मैंने जीरा और यहाँ पर थोड़ा सा मेथी। हल्का सा आपको यहाँ पे इसे भून लेना है जब तक ये ब्राउन कलर का ना हो जाए। तो यहाँ पे अब हम डाल देंगे लहसुन की कलियाँ। तो बारीक करके कट करके ना आपको लहसुन को डाल देना है, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। अगर आपके पास हरे जो लहसुन होता है, हरा लहसुन, उसको भी आप है तो आप कट करके डाल सकते हैं। हल्का सा ब्राउन कर लेंगे। तो गैस की फ्लेम को आप लो रखें। अब आपको यहाँ पे डालना है मिर्च। तो मैंने यहाँ पे चार हरी मिर्च को बारीक कट करके डाला है। भुजिया जब चटपटी बनती है तभी इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है, तो मिर्च की क्वांटिटी आप ज़्यादा रखें। हल्का सा ब्राउन होने दीजिए। इसके बाद डाल दीजिए एक बड़े साइज का प्याज बारीक कट करके। तो यहाँ पे हम प्याज को अब अच्छे तरह से भूनेंगे, बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पे नहीं भूनना है। तो यहाँ पे प्याज को आप एक से दो मिनट के लो फ्लेम पे अच्छी तरह से भून लीजिए। यहाँ पे देखिए प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो गया है, प्याज हल्का सा पक गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे आलू को। तो यहाँ पे हम पूरे आलू को डाल देंगे। याद रखिए आलू को आपको बारीक कट करके ही डालना है। गोभी को भी हम यहाँ पे डाल देंगे। आलू और गोभी का जो थिकनेस है वो लगभग बराबर रहेगा, तो ये जल्दी पक जाएगी। और अब आपको डाल देना है मटर, फ्रेश मटर आप डाल दीजिए एक कटोरी के लगभग, या आपको जितनी पसंद है इसमें सब्जी में उतने हिसाब से आप मटर भी डाल सकते हैं। इसको हम मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को आपको लो रखना है। लो फ्लेम पे अगर आप भुज्जी बनाएंगे तो बहुत बढ़िया बनती है। तो अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे लीड लगा देना है। लीड लगा के आपको इसे पाँच से सात मिनट के लिए पकाना है, पर बीच बीच में ना आप इसे एक दो बार चलाते रहिए ताकि जो गोभी है या आलू है नीचे से चिपके नहीं। तो यहाँ पे आप जब टोटल फाइव से सेवन मिनट तक पकाएंगे ना तो आलू आप हल्के से पक जाएंगे। तो यहाँ पे फिर से मैंने ढक दिया है और यहाँ पे अब हम इसे फिर से चेक कर लेंगे। तो एक बार आप इसे मिक्स कर लीजिए। यहाँ पे टोटल मैंने पाँच से सात मिनट के लिए पकाया है। आलू का कलर देख सकते हैं आप, हल्का सा पक गया है।
तो अब आप इसमें ऐड कर दीजिए नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो मैंने एक चम्मच नमक डाला, इसे फैला के डालिए। यहाँ पे आधा चम्मच से थ्री फोर टीस्पून आपको हल्दी डाल देना है। थोड़ा सा आपको धनिया का पाउडर डालना है, क्योंकि ये सिंपल सी भुर्जी होती है जो नमक, हल्दी और मिर्च के साथ बनती है। इसी का टेस्ट इसमें आता है तो बढ़िया लगता है। ज़्यादा मसाला डालेंगे तो बहुत ये भुर्जी नहीं सब्जी बन जाएगी। तो यहाँ पे हम कम मसाले के साथ इसे बनाएंगे। यहाँ पे अब आपको ना ओपन करके ही इसे पकाना है कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए। बीच बीच में आपको चलाते रहना है। तो यहाँ पे भुर्जी को बहुत ज़्यादा भी ओवर मिक्स नहीं करना है, नहीं तो आपके जो आलू है वो टूट जाएंगे। तो 10 से 15 मिनट मैंने पका लिया है, आलू गोभी मटर अच्छे से पक गए। अब आपको डाल देना लास्ट में कटा हुआ हरा धनिया अच्छी क्वांटिटी में और उसको आप मिक्स कर लीजिए। तो बहुत ही टेस्टी चटपटी आलू गोभी मटर की भुर्जी बन के रेडी हो गई है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है दाल चावल या पराठे के साथ, पूरी के साथ भी आप बच्चों को इसे लंच में या ब्रेकफास्ट में दे सकते हैं। यहाँ देखिए आलू बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और रेड हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, इस इजी सी रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, bye bye.